तो इस मूवी की कहानी शुरू होती है टॉम से जो कि किसी को बड़ी बेहरेमी से मार रहा था और उसका कपड़े और फेस पर खुन लगा वा था जिससे देखकर लगे रहा था कि उसने काफी बेहरेमी से किसी को मार रहा होगा अब फिर अगले सीन में टॉम आफिस के लिए निकलता है और अपनी वाइफ लिली और अपनी बेटी केटी को बाय बोल कर जाता है टॉम के फेमिली काफी ज़्यादा सिंपल और स्वीट फेमिली थी और आफिस में टॉम का एक दोस्त था जिसका नाम डैन था जो कि अपने का के लिए आना नहीं चाहता था वो डैन को मना कर देता है और डैन इस बात पर नारज हो जाता है और वहां से चला जाता है रात को टॉम केटी को बेड़ टाइम स्टोरी सुना कर सुला देता है और फिर वो अपने रूम में जाता है और लेली के साथ में वो अभी इंटिमेट ह लेकिन टॉम को देखकर ऐसा लग रहा था कि वो किसी टेंशन में है और उससे अंदर ही अंदर कुछ बाते परिशान कर रही थी अगली सूबर टॉम उठकर अपनी वाइफ लेली की तरफ अजीब तरीके से देख रहा था और फिर वो अपनी वाइफ के पास ही सो जाता है फि टॉम को लंच के लिए पूछता है पर टॉम डैन के साथ लंच के लिए नहीं जाना चाहता था डैन भी अब दुखी रहने लगा था क्योंकि टॉम देरे देरे उससे दूर जा रहा था फिर डैन अपने टॉम के साथ में पिताए हाई स्कूल टाइम को याद करता है हाई स् कहती है कि टॉम को दूसरी जोब मिल गई है और वे लोग ये शेर छोड़कर दूसरे जगह पर मूविन करने जा रहे हैं लेली को भी ये बात अजीब लगी थी कि टॉम ने डेन को इस बारे में कुछ भी नहीं बता है फिर रात के समय डेन टॉम के घर पर आकर उसके घर के ब माली बात नहीं बताई थी लेकिन टॉम डेन से ठीक तरीके से बाता नहीं करता है और अगले दिन बात करने का बूल कर वो उससे अपने घर पेज़ देता है पर अगले दिन भी ऑफिस में टॉम डेन से बात करना तो दूर उसके तरफ वो देखता भी नहीं है लंच के समय म टॉम को अपने घर पर इन्वाइट करता है मूवी देखने के लिए लेकिन इस बार टॉम डेन को मना नहीं कर पाता है और रात को टॉम और डेन कुछ डिस्टरबिंग वीडियो देख रहे थे जहां पर एक आदमी एक लड़की के पेट को काट कर उसके कटे हुए हिससे में अपने हाथ डाल रहा था डेन फिर टॉम को पूछता है कि वो इस वीडियो के बारे में क्या सोचता है और टॉम उस वीडियो को देखकर हिरान हो गया था वो बिल्कुल असली जैसा वीडियो लग रहा था और टॉम डेन से पूछता है कि उसे ये वीडियो कहां से मिली है डेन कहता है कि उसे ये वीडियो ओनलाइन मिली है अब टॉम अपने घर पर जाना चाता था पर डेन टॉम को रोक कर कहता है कि उनको इस वीडियो के बारे में कुछ बाते करना चाहिए पर टॉम उस वीडियो फोटेज को दिखकर इतना ज़्यादा डिस्टरब हो गया था कि वो वहाँ से चला गया था अब रात को टॉम सोते समय भी इनी वीडियोस के बारे में सोच रहा था जहां पर एक आदमी एक लड़की के मुँपर टेप लगाता है फिर वो उस लड़की के ब्रेस्ट को काड़ देता है और तब वो लड़की तरब तरब कर मारी जाती है लेकिन टॉम के सब सूच कर खुशी महसूस हो रही थी अब अगले दिन लंच पर टॉम डेन से पूछता है कि उसके पास और कितनी सीडी से जो की उन्होंने कल रात को देखी थी डेन केता है कि उसके पास में बस एक ही सीडी थी फिर टॉम उस CD को destroy करने को कहता है क्योंकि वो किसी crime की real footage लग रही थी अब रात को टॉम अपनी बेटी केटी के साथ में time spent कर रहा था पर केटी के pet को देखे कर टॉम को उसी वीडियो के मंडर की याद आ रही थी और उसके बाद रात को टॉम और लीली intimate होते हैं दूसरी तरफ डेन वे disturbing videos देख रहा था और वो अब उन वीडियो का edited हो गया था मतलब भी अब उसे उन वीडियो के दत लग गई थी अब अगले दिन डेन आफिस में late आता है वो lunch time में टॉम डेन से पूछता है कि वो late क्यों हुआ जिस पर डेन बताता है कि उसके पास उन वीडियो की नई tape का parcel आया है तो वो उसे देखने में लेट हो गया था टॉम डेन से नारज होता है कि उसमें फिर से उन videos को order किया था और डेन बताता है कि उसने ये टॉम के मना करने से पहले ही order कर दिये थे और डैन ये भी कहता है कि वो इन वीडियोस को डिस्टोय कर देगा पर उससे पहले उन्हें एक बार इन वीडियोस को देखकर ये जानना होगा कि इन वीडियोस में क्या है और इस बातों को Tom मना नहीं करता है और रात को वो Dan के घर पर आकर उन वीडियोस को देखने लगता है और ऐसा भी लगता है कि Tom भी अब उन वीडियोस का एडिक्टेड हो गया था अगले सुबह Tom देखता है कि उसकी वाइफ के पेट को काटा गया है और वो भी अब मर चुकी है लेकिन ये बस टॉम का एक भैनक सपना था और उसके बाद में टॉम और उसके फैमिली पार्क में जाते हैं लेकिन टॉम अपने फैमिली के साथ में इंजोई नहीं कर पाता है और वो बस एक जगह बैठकर उन वीडियोस के बारे में सोचकर परिशान हो रहा था लेली टॉम के पास में आकर उसकी परिशानी के वज़े पूछती है और टॉम लेली को कुछ नहीं बताता है और कहता है कि सब कुछ बिल्कुल ठीक है अब रात को टॉम को नीन नहीं आती है और वो खुद को रोक नहीं पाता तो वो डॉन के पास से लाई हुई उन वीडियोस को देखना लगता है और लीली उसके पास में आना चाहती थी लेकिन टॉम उससे सोने के लिए फिर से भेज देता है अब इधर डैन रेस्टेंट की एक वेटरेस सेली से भूर दिनों से बाते कर रहा था और आज डैन सेली को अपने घर पर बुला देता है और अब यहाँ पर सेली और डैन एक दूसरे के साथ में इंटिमेट होते हैं फिर अगले दिन टॉम लंच के टाइम पर डैन को वो सीडी वापस कर देता है और उन सारी वीडियो की सीडी को जली से डिस्टोय करने को कह देता है और वो नई सीडी और करने के लिए उसे मना भी करता है लेकिन डॉन को देखकर ऐसा लग रहा था कि उसे इन सब बातों से कोई फरक नहीं पड़ता है फिर रात को लिली टॉम से डेन کے बार में पूचती है और ये भी कहती है कि वो डेन को कभी डिनर पर लेकर आए लेकिन टॉम इस बात का जवाब नहीं देता है जैसे कि वो नहीं चाता था कि डैन उसके घर पर आए इधर दूसी तरफ डैन सेली को कॉल करके अपने घर पर बुलाता है और सेली डैन के साथ में कुछ टाइम स्पेंड करती है और उसके बार में वो बात्रों में जाती है अब अगले दिन ऑफिस में डैन नहीं आया था तो टॉम लंज के लिए उसी रेस्टरेंट पर जाता है और वहाँ पर वो नोटिस करता है कि सेली भी आज काम पर नहीं आयी थी और सेली के जगे कोई ओर लड़की आयी हुई थी फिर हमें डैन दिखाया जाता है जो कि घर में डिरिंक कर रहा था और वो एक के बाद एक सीडिस ओडर करकर उन्हें देख रहा था पर अब उसे भी लग रहा था कि वो उन सीडिस का एडिक्टेट हो गया है और इसलिए वो उन सीडिस को तोड़ तोड़कर अपना गुसा निकाल रहा था फिर डैन उसी रेस्टरंट पर जाता है उसे रेस्टरंट की नई वेट्रेस इव में सेली नजर आती है और पर जल्दी है डैन वापस से हूश में आ गया था अब अगले दिन भी टॉम नोटेस करता है कि डैन ओफिस नहीं आया था लेकिन लंच टाइम में डैन टॉम को उसी रेस्टरंट पर मिल जाता है टॉम डैन से पूछता है कि उसे क्या हुआ है और वो दो दिनों से ओफिस क्यों नहीं आया है डैन कहता है कि जो कोई भी उसे वीडियो भेचता है उस आदमी ने सेली को भी मार दिया है और टॉम को कुछ समझ नहीं आ रहा था तो डैन टॉम को अपना घर ले जाकर वोई सीड़े दिखाता है जहां पर उस वीडियो में वो आदमी ने सेली को बांद कर उसके पेट को काट कर उसके अंदर अपना हाथ डाल रहा था सेली बहुत बूरी तरह मारी जाती है और डैन कहता है कि उसमें ये वाली सीडी ओर्डर नहीं की थी और ये सीडी किसी ने उसके घर के लेटर बॉक्स में छोड़ दी थी वो कोई भी आदमी था उसे सब पता था कि डैन किस से मिलता है और कहाँ पर जाता है और वो कहाँ पर रहता है टॉम फिर फोरण अपने घर के ले निकल जाता है और डैन को पुलिस को कॉल करने को कहता है घर जाकर टॉम अपने फैमिली को सेव देखकर चेन के सांसे लेता है अगले दिन टॉम डेन के घर पर जाता है और डेन केता है कि वो पुलिस को कुछ नहीं बता सकते है क्योंकि पुलिस ये सूचेगी कि वो ही इन लोगों को मार रहे हैं जिस पर टॉम कहता है कि जब तुमने सेली को नहीं मारा है तो तो तुम डर क्यों रहे हो और हमारे पास तो वीडियो भी है जिसमें सेली मारी जा रही थी और उनके बास में बाकी मडर की फोटेजेज भी है जिससे देखने के बाद में पुलिस उन किलर को पकड़ लेगी लेकिन डेन ने सारी सीडी पहले ही डिस्टोय कर दी थी जिससे सुनने के बाद में टॉम डेन पर गुस्ता होता है कि पुलिस को दिखाए बिना उसने उन सीडी को डिस्टोय कर दिया है और जवाब में डेन बस इतना कहता है कि वो बहुत ज़दा डर हुआ था और इसलिए उसने उन CDs को डिस्टोई किया था और वैसे भी पुलिस उसी पर शक करती चूंकि सेली को अकरिबर जिन्दा उसी ने उसके घर पर देखा था टॉम ये भी कहता है कि वो उस वेबसाइट के कंप्रेंट कर सकते हैं जहाँ पर उससे वो CD मिली थी और उन वेबसाइट वालों को पता होगा कि वो CD कौन बेच रहा है जिसके जवाब में डेन ये कहता है कि एसी कोई भी वेबसाइट नहीं है उसे बस किसी ने कमेंट में उन वीडियो का लिंक मिला था और उसने कमेंट में ही अपना घर का एड़र्स डाल दिया था और सारी CD उसके घर पर डिलीवर हो गई थी ये सुनने के बाद में टॉम डेन पर बहुत ज़दा गुस्सा होता है और अब उनकी और उसकी फैमले की लाइफ खत्र में थी डेन कहता है कि हो सकता है कि ये सब कुछ जूटो और इन टेप्स के वीडियोस बिलकु नकली हो टॉम ये भी कहता है कि सेली मर चुकी है और ही वीडियोस जूटे कैसे हो सकती है क्योंकि ये सबी मडर्स असली है और टॉम डेन के साथ में अपने दोस्ती खतम करके वहाँ से चला जाता है टॉम अब बहुत परेशान रहने लगाता और उससे हर समय ये टेंशन लगी रहती थी कि उसके फैमिली को कोई खत्रा नहों और उसकी वाइफ लिली भी उसके बिहेवेर को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान थी अब अगले दिन डैन फिर से आफिस नहीं आता है और टॉम जब घर पर था तो डैन कॉल करता है टॉम कॉल उठा पाता उससे पहले ही लिली दूसरी लाइन पर कॉल उठा लेती है और रात को टॉम लिली से डैन से बात करने के लिए मना करता है वो ये भी कहता है कि वो जितने जल्दी हो सके इस शेर से निकल जाएंगे लेकिन इस बात से लीली और टॉम के बीच में जगला हो जाता है क्योंकि टॉम लीली को कुछ भी नहीं बता रहा था टॉम लीली से उस पर गुशा करने के लिए माफी भी मांगता है अब अगले दिन डैन ओफिस तो नहीं आता है पर वो टॉम को ओफिस कॉल करता है और टॉम डैन से बात नहीं करना चाहता था लेकिन डेन टॉम से माफी माँगता है और वो उसे एक बार बात करने के लिए कहता है अब डेन टॉम को अपने घर पो बला रहा था ताकि वे दोनों टाइम स्पेंट कर पाएं और उनकी दोस्ती न तूटें लेकिन टॉम ऐसा करने से मना कर देता है और फोन कार देता है फिर अगले दिन टॉम अपनी नई जॉब के लिए दूसरे शेहर निकल जाता है ताकि वो मूविन करने के लिए सब कुछ ठीक कर पाए और टॉम के जाने के बाद में लिली डेन को रात के डिनर के लिए इन्वाइट करती है और रात को टॉम से फोन पे बात करते समय लिली उसे बता देती है कि उसने डेन को खाने के लिए बुलाया है जिससे सुनने के बाद में टॉम लिली से बहुत नारच होता है कि उसके घर पर ना होने के समय उसने क्यों बीना पूछे डेन को डिनर पर इन्वाइट किया है लेकिन लिली टॉम को अच्छे सा समझाती है तो टॉम मान जाता है और कुछ समय के पाद में डेन वाइन लेकर डिनर के लिए टॉम के घर पर आ गया था सीन कट होता है और अगली सुबे एक बहनक सपने के साथ में टॉम की निन्द खुल जाती है टॉम फोरण ही अपने शेर आने के लिए निकल जाता है और जब टॉम घर पर आकर देखता है तो उसकी वाइफ और बेटी घर पर नहीं थी उसे बस एक सीडी पढ़ी हुए मिलती है और टॉम उस सीडी को प्ले करता है उस सीडी में लिली और केटी को बेरेमी से काट कर मारा जा रहा था और ये देखकर टॉम बहुत ज़दा दुखी होता है और वो बहुत रहता है जिसके बाद में वो गुससे में डेन के घर पर जाकर उसे बहुत मारता है और डेन पूरा खून में लत्पत हो गया था और ये वही मूवी का स्टाटिंग वाला सीण था जहांपर डेन के मुँ और नाक पर हाथ रखकर टॉम डेन के सांसे रुक कर उसे मार डालता है अब ऐसा लग रहाता कि डेन नहीं उसकी वाइफ और बेटे को मारा होगा क्योंकि आकरी बार डेनी टॉम के घर पर आया था लोगों को मार मार के और वो कुछ ऐसी स्टोरी बनाता है जैसे कि कोई दूसरा व्यक्ति उससे उन सीडिस को भेज रहा है और शायद ये भी हो सकता है कि डेन अपने अकली लाइफ से परेशान हो गया हो और इसलिए उसने इस सारी किलिंग की हो तो दोस्तों आपको क्या लगता है इस मूवी के बारे में पीछे कमेंट जरो करना मैं आपके कमेंट का इंतजार करूँगा तो अब हम मिलेंगे अगले वीडियो ने